क्या हो अगर आपके पास में कुछ ऐसा डिवाइस आपके हाथ में हो जो आपकी laptop की bios की एक्टिविटी को चेक करे। जैसे कि समझो कि हम लोग अभी डीसी पावर सप्लाई से जो एम्पियर के जो जंप लेते हैं उससे हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ पे अभी डिस्प्ले आ गया होगा, तो वो हम लोगों ने एक ट्रिक अपने हिसाब से डेवलप कर ली है। तो जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं कि एक एम्पियर level जब लेता है, यानी कि हर एक पावर स्टेट अलग अलग टाइम पे वो स्टार्ट हो रहा है, जिसके कारण वो एम्पियर के अंदर हमें वेरिएशन दिख रहा है। लेकिन फिर भी कई बार किसी किसी एम्पियर पे, किसी किसी मिली एम्पियर पे वो रुक जाता है, तब हम पूरा जजमेंट नहीं ले पा रहे हैं। तो उस समय में हम लोग उसको मैन्युअली चेक करते हैं कि भाई bios का डेटा निकल रहा है, क्लॉक निकल रहा है, पावर सप्लाई सभी बन रहे हैं। तो ये सब थियरी हम लोगों ने अपने हिसाब से डेवलप की है, हम सभी ने अपने हिसाब से डेवलप की है। लेकिन आज मेरे पास में एक ऐसा डिवाइस है जो आपकी bios की एक्टिविटी को चेक करेगा। जब हमें bios को चेक करना होता है कि क्या bios का Chip Select हुआ है, हम लोग उसके पल्स चेक करते हैं। वैसे ही क्या bios के ऊपर पावर आया है या फिर इसका miso mosi क्लॉक, यानी कि डेटा इनपुट, डेटा आउटपुट और क्लॉक, क्या ये सभी चीजें उसको प्रोवाइड की जा रही है मदरबोर्ड की ओर से? वो सब चीजें हम लोग oscilloscope से चेक करते थे और अभी भी करते हैं। लेकिन एक ऐसा डिवाइस जो हमें ये सब चीजें एक ही साथ में बताए, और वो है हमारा ये एनिट का bios DOCTOR. ये क्या काम करेगा? तो जैसे कि हम जानते हैं कि डेटा को ट्रांसमिट होने के लिए उसको एक कैरियर सिग्नल की जरूरत होती है, जिसको हम लोग clock signal कहते हैं। तो clock signal के बेस के ऊपर बनी हुई यहाँ पे 12 LED है, और ये 12 LED आपको इंडिकेट करेगी कि उसके अंदर क्या प्रोसेस हो रही है। और, और एक चीज इसके अंदर है सीएस, Chip Select. जो कोई भी हमारे अभी के जो लेटेस्ट मदरबोर्ड जो आ रहा है, जो सीपीयू वाले हैं, तो वो प्रोसेस वहाँ से की जाती है। उससे पहले की जो टेक्नोलॉजी थी वो पीसीएच वाली थी, तो पीसीएच से करवाया जाता था। तो टेक्नोलॉजी के अनुसार अलग-अलग जगह से हमें Chip Select करवाया जाता था, यानी कि पीसीएच के बाजू की जो bios है उसका सीएच पीसीएच में से निकलेगा। वैसे डेटा इनपुट और आउटपुट की कनेक्शन भी उसी पीसीएच में जाएगी, अगर वो सीपीयू के पास में वो bios लगी है तो CS, MISO, MOSI, data input, output और Chip Select, ये तीनों चीजें हम सीपीयू के साथ में कनेक्टेड होती है इंटेल के मदरबोर्डों के अंदर, वैसे ही एएमडी के मदरबोर्डों के अंदर। और जो हमारी आईओ कंट्रोलर के पास में जो bios लगी है, जिसको हम लोग एक एसीपीए का कंसेप्ट से समझेंगे, एडवांस कंट्रोल पावर इंटरफेस, जो आईओ कंट्रोलर को वर्किंग में लाने के लिए डेटा उसके अंदर लिखा होता है, उसी हिसाब से वो स्टेट वाइज laptop के मदरबोर्ड पे पावर को ऑन करता है।
तो ये सब थियरी जो है वो हम सभी लोग जानते ही है। जो फ्रेशर है उनके लिए मैं एक आसान भाषा में समझा देता हूँ कि एक कैरियर सिग्नल, जैसे कि एक ऑटो रिक्शा स्टैंड के अंदर अगर हम जाते हैं तो ऑटो रिक्शा स्टैंड के अंदर जब तक पैसेंजर बैठेंगे नहीं तब तक वो ऑटो रिक्शा जाएगी नहीं। तो ऑटो रिक्शा को आप समझ लो एक कैरियर है। तो वैसे ही क्लॉक एक कैरियर होता है और डेटा उसके अंदर बैठ के वो फिर ट्रैवल कर सकता है। तो उस क्लॉक को आता है यानी कि समझ जाना है कि डेटा भी जाता ही होगा। जैसे कि जब तक पैसेंजर बैठेंगे नहीं तब तक वो क्लॉक वहीं पे रहेगा, यानी कि कैरियर ऑटो रिक्शा की लाइन वैसी की वैसी ही रहेगी। लेकिन जैसे ही उसके अंदर आदमी बैठते हैं उसके बाद में ऑटो निकलता है। बस ऐसे ही फंक्शन हमारे clock signal के अंदर होता है। तो हम लोग इसके अंदर क्लॉक को ऑब्जर्व करेंगे। तो जब क्लॉक रनिंग में है तो उसका मतलब समझना है कि डेटा ट्रांसमिट हो रहा है, और उस डेटा ट्रांसमिट की एक पर्टिकुलर एक सीक्वेंस बनेगी एलईडी इंडिकेशन से, जो हम लोग oscilloscope से भी चेक करते थे। तो वो इंडिकेशन जो है हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो ये पूरा प्रोसेस किस तरह से होता है अभी हम उसको स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो ये डिवाइस के अंदर क्या आता है, तो सिंपल ये अकेला डिवाइस आता है। इसके साथ में आपको एडिशनल जोड़ने के लिए आपको क्लिप अलग से लेनी पड़ती है, जो आप bios के ऊपर लगाते हो वो क्लिप। इसके साथ में एनिट का पोगो पिन सेट, ये भी सेट होता है, और एक कनेक्टर दिया है सैम कनेक्टर के लिए। तो ये सैम कनेक्टर इसके अंदर लगेगा, जो एप्पल के जो सैम कनेक्टर है, एनिट एप्पल सैम कनेक्टर, तो उसके भी कनेक्शन यहाँ पे दिए हैं। तो आप तीनों तरह से इसको कनेक्ट कर सकते हो और आप रियल टाइम उसका फंक्शन जो हो रहा है bios का, उसकी एक्टिविटी जो हो रही है वो इस डिवाइस से आप जान सकते हो। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं वीडियो के अंदर आगे, उसको प्रैक्टिकली भी देखते हैं और कौन-कौन से सर्कमस्टेंसेस के अंदर हमें इसको यूज करना चाहिए उसके बारे में भी समझते हैं।
तो यहाँ पे हमें इस तरह से चार हेडर मिलते हैं इसके साथ में, जिसको हमें किस तरह से लगाना है तो आपको करना ये है, अंदर की ओर आपको ये दिख रहा है तो यहाँ पे आपको इसको लगा देना है इस तरह से। और इस तरह से लगा देने के बाद में आपको इसको पीछे से एक बार सोल्डर कर देना है। तो इस इस और आपको इसको आपको सोल्डर कर देना है। इसके बाद में ये सोल्डर हो जाने के बाद में आपको इसको भी इस तरह से लगा के सोल्डर कर देना है। तो ये जो है हमारे bios के लिए है, यानी कि अगर हमें इससे bios प्रोग्रामिंग करनी है तो हमें ये लगाना है। अगर आपको प्रोग्रामिंग नहीं करनी है, सिंपल इस टूल को रीडिंग के लिए ही यूज करना है तो आप इस कनेक्शन को मत लगाओ। लेकिन अगर आपको प्रोग्रामिंग करनी है तो उस समय में आप इसको यहाँ पे इस तरह से लगा के आप इसको भी सोल्डर कर लो। तो ये इस तरह से लग जाएगा। तो यहाँ पे हमें इसको भी सोल्डर कर लेना है। सोल्डर खास करना है, वो बात खास ध्यान में रखना है, ऐसे लगा के छोड़ नहीं देना है, डेटा लॉस के चांसेस रहेंगे वरना। तो इसको एक बार पूरा सोल्डर कर दो। सोल्डर करने के बाद में मेरे पास में ऑलरेडी एक सोल्डर किया हुआ पीसीबी है, अभी मैं आपको उसी के ऊपर बताता हूँ कि ये है मेरा पूरा सोल्डर किया हुआ पीसीबी। अभी इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें सपोर्ट करेगी, तो इसका जो डिज़ाइन है कुछ इस तरह से है कि आप इसके साथ में एक तो ये जो क्लिप आती है मार्केट के अंदर, ये आपको क्लिप मिल जाएगी, तो इस क्लिप को आप लगा सकते हो। हालांकि यहाँ पे आपको फाइव इंटू फाइव यानी कि टोटल टेन यहाँ पे कनेक्टर मिलेगा टेन का। तो आपको करना ये है कि आगे के जो चार है उसी को आपको कनेक्ट करना है, पीछे के जो दो कनेक्शन है उसको छोड़ देना है। तो इस तरह से आपको पीछे का कनेक्शन छोड़ देना है। और इसके बारे में मैं थोड़ा डिटेल बता देता हूँ। ये भी bios की जो लेग है उसी के हिसाब से यहाँ पे वो लेग लगे हुए हैं। जैसे कि यहाँ पे वीसीसी रहेगा, यहाँ पे सीएस रहेगा, वैसे ही डेटा के लिए, वाइट राइट प्रोटेक्ट के लिए, क्लॉक के लिए, डेटा इन के लिए और ग्राउंड। तो bios का जो भी हमारा डेटा रहता है उसी सीक्वेंस में यहाँ पे कनेक्शन दिए हुए हैं। तो आप इसको लगाओगे तो भी ये काम करेगा। अभी मेरे पास में एक जो एनिट का जो सेम कनेक्टर, एनिट का अपना पोगो पिन है, तो पोगो पिन का भी कनेक्शन इसी तरीके से आप यहाँ पे लगा सकते हो कि जैसे ही यहाँ पे इस तरह से लगाओगे तो ये पोगो पिन से भी चेकिंग होगा। ये है एस ओ पी एट का और ये 150 एम आई एल और 200 एम आई एल दोनों के लिए एक ही कनेक्टर आता है, दोनों का कॉमन आता है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। या फिर अगर आपको डब्ल्यू एस ओ एन एट का अगर आपको टेस्ट करना है तो डब्ल्यू एस ओ एन एट के लिए हमारे पास में एट इंटू सिक्स वाली साइज़ के लिए, और यहाँ पे ये है सिक्स इंटू फाइव वाली साइज़ के लिए, तो इसके अंदर भी कनेक्शन वैसे ही होंगे। तो पोगो पिन से भी आप एक bios की एक्टिविटी चेक कर सकते हो। एक दूसरा रास्ता हमारा ये हुआ। अभी बात करता है कि यहाँ पे ये कनेक्टर दिया है, ये किसके लिए है। तो इसके लिए हमें जो सैम कनेक्टर जो आता है, जो एप्पल के laptop के लिए जो हम लोग सैम कनेक्टर यूज़ करते हैं, 2010 से लेके 2017 तक के मॉडल के अंदर सैम कनेक्टर काम करते हैं। तो सैम कनेक्टर को भी इसके साथ में हम लोग लगा सकते हैं। एक, एक समय में हमें एक ही टाइप का कनेक्शन अप्लाई करना है, वो बात आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे आप इसको इस तरह से लगा दो और लगा देने के बाद में दूसरी ओर जो है हमारा सैम कनेक्टर लगा देना है। और अभी आपका एप्पल के जो भी laptop रहेंगे 2010 टू 2017, उसके अंदर ये तीन तरह के ही कनेक्टर आते हैं, एक, दो और तीन। इन तीन में से एक ही कनेक्टर लगेगा।
यहाँ पे और एक फंक्शन जो है वो देख लेते हैं कि ये रीसेट का यहाँ पे स्विच दिया हुआ है, तो ये रीसेट क्या काम करता है। तो जब कभी भी हमारा bios में से डेटा निकल रहा है उस समय में एलईडी ब्लिंक होती रहेगी, लेकिन किसी एक जगह पे जाके वो स्टॉप हो गई और उसके बाद में अगर हमें उसको फिर से ओरिजिनल पोजीशन पे लाना है, यानी कि एलईडी सभी को बंद करके वापस लाना है, तो उस समय में हम उसको रीसेट बटन दबा के उसको रीसेट कर लेते हैं, यानी कि इस डिवाइस को रीसेट करने का ये स्विच है। हालांकि इसकी ज़रूरत हमें हर बार पड़ने वाली नहीं है, आपको हर बार रीसेट स्विच की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन कहीं पे भी अगर इस तरह सा डेटा अगर आपका स्टक हो रहा है तो आपको वापस देखना है कि क्या वो थोड़ी देर के बाद में डेटा निकाल रहा है या नहीं निकाल रहा है, तो उस समय में एक बार रीसेट प्रेस करके देख लीजिए। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं क्लिप जो आती है, क्लिप इसके अंदर किस तरह से अपने फिटिंग में रहेगी। तो यहाँ से आपको एक बार क्लिप लगा देनी है और क्लिप लगा देने के बाद में यहाँ पे ये है आपका पिन नंबर वन। एक बात आपको खास ध्यान में रखनी है, ये सिर्फ और सिर्फ bios में ही लगनी चाहिए। आपने गलती से इसको मॉसफेट के अंदर या फिर कहीं पे भी लगा दिया तो ये ख़राब हो सकता है। तो आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि आप bios पे ही लगा रहे हो, तो आपको ये ध्यान में रख के ही एक तो खास आपको चीज़ें जो ध्यान में रखनी है वो ये है। एक बार ये क्लिप में लग जाने के बाद में अभी मैं इसका पावर दे देता हूँ और इसको सही तरीके से एक बार बिठा देता हूँ। अभी हम लोग लगाएंगे इसके अंदर पावर, पावर लगा के अभी हम इसको करते हैं ऑन। और एक बात आपको ध्यान और एक रखनी है कि ये जो है मेरे पास में यहाँ पे तो पैड है, यहाँ पे कुछ गिरा नहीं होना चाहिए, कुछ मेटल का आइटम, क्योंकि यहाँ पे कनेक्शन है नीचे। तो ऐसा है तो आप एक थर्मोकोल का सीट ले लीजिए और थर्मोकोल के सीट के अंदर इसको लगा के रखिए ताकि वो नीचे कहीं पे भी ये कनेक्शन ना हो। इसको इस तरह से आपको छोड़ देना है और फिर अभी आपको इसको करना है ऑन। जैसे ही आप ऑन करेंगे ये अपना इंडिकेशन यहाँ पे स्टार्ट कर देगा, जिसके अंदर आपको वीसीसी आ रहा है, उसका सीएस आ रहा है, इसका क्लॉक डेटा आ रहा है। और यहाँ पे आप मॉनिटर पे देख सकते हो, यहाँ पे मेरा डिस्प्ले जो है वो भी यहाँ पे अभी आ गया है। तो इस तरह से एक आइडेंटिटी हम लोग ले देख सकते हैं कि जिस तरह से डिस्प्ले आता है। मैं अभी इसको फिर से एक बार स्टार्ट करता हूँ और डिस्प्ले आने के टाइम में किस तरह से वो इंडिकेशन दोनों साथ में चलता है उसको अभी हम लोग एक बार ऑब्जर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी मैं ऑन कर देता हूँ मदरबोर्ड को। ये मदरबोर्ड को ऑन करने के बाद में देखिए आपको इंडिकेशन यहाँ पे दिख रहा है और जैसे जैसे एक्टिविटी होगी अपने सीमोस के अंदर वैसे वैसे यहाँ पे एलईडी ब्लिंक करती रहेगी। तो इसका जो एक पैटर्न है वो पैटर्न हमें थोड़ा एक्सपीरियंस से वो ध्यान में रहेगा तो हमें आसानी हो जाएगी। इस तरह के बोर्ड आते हैं तो किस तरह का वो पैटर्न बनाती है, तो एक अलग-अलग जनरेशन के अंदर अलग-अलग तरह की वो पैटर्न बनेगी। कई कई बोर्डों के अंदर इस तरह से भी है कि Chip Select वाला जो एलईडी जो है bios का काम खत्म हो जाएगा, Chip Select वाला एलईडी बंद हो जाएगा। तो ऐसे भी इंडिकेशन है, जैसे कि ज़्यादातर वो एप्पल के अंदर हमें देखने को मिलता है। तो ऐसी बहुत सारे ऑब्जर्वेशन हम लोग इससे कर सकते हैं और एक जजमेंट ले सकते हैं कभी डिस्प्ले आ गया होगा। अभी आगे हम लोग देखते हैं इसको पोगो पिन से भी कर सकते हैं। पोगो के लिए, पोगो के लिए इस तरह से है, यहाँ पे पोगो का पिन नंबर वन है, तो हमें bios के पिन नंबर वन की ओर इसको एक बार लगाना है और लगा देने के बाद में पोगो पिन को पूरा प्रेस करके रख दीजिए। अभी हम मदरबोर्ड को ऑन करते हैं यहाँ से पावर स्विच से। तो जैसे ही ऑन करेंगे ये पोगो पिन से भी हमें इंडिकेशन बताएगा। तो इस तरह से भी आप पोगो पिन से भी इसको टेस्ट कर सकते हो, यानी कि क्लिप और पोगो ये दोनों को ये सपोर्ट करता है। और तीसरा जो है वो सैम कनेक्टर जो एप्पल के लिए काम में लगेगा, तो हम उसको भी चेक कर लेंगे एप्पल के मदरबोर्ड के अंदर। अभी फ़िलहाल मेरा यहाँ पे डिस्प्ले आ चुका है और इस तरह से आप इसको चेक कर सकते हो। अभी आप चालू के अंदर ही इसको बाहर निकाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका बोर्ड चालू ही रहेगा। तो एक ऑब्जर्वेशन हम लोग ले सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि ये bios के अलावा और कहीं पे भी ये गलती से भी ना लग जाए, वरना इसके अंदर सीधा ही 19 वोल्ट का सप्लाई चला जाएगा और ये पीसीबी ख़राब हो सकती है। अभी एनिट का सैम कनेक्टर जो है, जिसको हम लोगों ने एप्पल के अंदर इसका यूज़ तो देखा ही है कि हम 2017 तक के मॉडल के अंदर हर एक एप्पल के अंदर ऐसा पॉट आता ही है। तो ऐसे अलग-अलग पॉट आते हैं हमारे पास में, अलग-अलग तरह के जो ये कनेक्टर है, हम अलग-अलग कनेक्टर लगा के उसको रीड राइट करते हैं प्रोग्राम। अभी इस एनिट के सेम कनेक्टर से हम लोग प्रोग्रामिंग की क्रिया भी देखेंगे और एक मदरबोर्ड का डेटा क्लॉक का जो रिसीविंग सिग्नल जो है वो काम करता है या नहीं करता है वो भी हम लोग देखने वाले हैं। तो फिलहाल मेरे पास में एक लेट डिस्प्ले वाला मेरे पास में एक एप्पल है जिसका मुझे एमी क्लीन करना है, लेकिन आप इसके अंदर भी आप एक ऑब्जर्वेशन कर सकते हो। लेट डिस्प्ले के अंदर हमें रिस्पॉन्स थोड़ा स्लो भी मिलेगा, तो एक वहाँ पे भी हम लोग इस तरह से कुछ ना कुछ अपनी थियरी बना सकते हैं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी मैं जैसे ही इसको पावर देता हूँ, आप पावर में लगाते ही या आप यहाँ पे एक बार ऑब्जर्व करिए कि यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हो रही है। तो जैसे ही पावर लगाया, यहाँ पे वीसीसी ऑन हुई, फिर सी एस लाइन ऑन हुई, यानी कि Chip Select, और अभी एक क्लॉक और डेटा फंक्शन जा रहा है। अभी यहाँ पे एक जगह पे वो आके रुका हुआ है, तो हम ऐसा मान सकते हैं कि थोड़ा लेट डिस्प्ले आ रहा होगा। अभी मैंने मॉनिटर नहीं लगाया है इसके अंदर, लेकिन एक ऑब्जर्वेशन देख लेते हैं। जैसे ही यहाँ पे पोस्ट कोड मेरा ख़त्म होता है, क्या इसके अंदर चेंजेस आते हैं वो भी देखते हैं। तो ये मेरा अभी डेटा जो है अभी भी निकल रहा है, अभी थोड़ी देर और वेट करते हैं।
और यहाँ पे आप देख सकते हो, एक चीज़ यहाँ पे इस बोर्ड के लिए ऑब्जर्व करिए, इसने अपना सी एस बंद कर दिया, यानी कि bios का फंक्शन खत्म हो गया। इस समय में डिस्प्ले आ गया होगा इस बोर्ड के अंदर, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि हर बार वो सी एस का एलईडी बंद हो। अलग-अलग बोर्डों के अंदर अलग-अलग तरीके से अलग-अलग समय पे वो सी एस की लाइन डेटा की ज़रूरत है या फिर सी एस को ऑन रखना है या नहीं रखना है, वो मदरबोर्ड मैन्युफैक्चरर के ऊपर डिपेंडेंट है, तो उसके अंदर ज़्यादा नहीं जाना है। लेकिन हमें ये पता चल रहा है यहाँ पे कि सी एस की लाइट ऑफ हो गई है। अभी यहाँ पे सी पी यू हीट भी पकड़ रहा है और इसका डिस्प्ले तो आ ही गया है और मैंने इसको चेक भी कर लिया है, ये बिल्कुल सही वर्किंग वाला बोर्ड है। अभी मुझे इसको प्रोग्राम करना है, तो क्या मैं ऐसी ही कंडीशन में प्रोग्राम कर सकता हूँ? और साथ ही साथ में और एक मैं चीज़ बता देता हूँ, सैम कनेक्टर के अंदर ये था कि आप गलती से भी उसको उल्टा लगा देते थे तब आई प्रोग्राम नहीं करती थी, लेकिन अभी इसके कारण आपको पता चल जाएगा कि आपने कनेक्टर उल्टा डाला है। अभी मेरा मदरबोर्ड ऑन है, सप्लाई चालू है, मैं चालू सप्लाई में ही समझो कि इसको मैं लगाता हूँ तो यहाँ पे देखिए एक छोटी सी वीसीसी एलईडी जो है वो थोड़ा कम ग्लो कर रही है, मुझे पता चल जाएगा ये कनेक्टर मेरा उल्टा लगा है। तो इसको हम लोग इस तरह से करेंगे, जब तक आपकी एलईडी पूरी ग्लो नहीं होती तो उसके लिए आपको उसको इस तरह से लगाना है। आपका सीएस का लाइन भी ऑन हो गया और आपका पावर का भी हो गया। इसको मैं एक बार रीसेट लगाता हूँ और एक बार पावर ऑफ कर देता हूँ। अभी हम लोग देखते हैं कि मुझे इसको प्रोग्राम करना है, तो क्या ऑनबोर्ड प्रोग्राम कर सकते हैं? सैम कनेक्टर के वीडियो के अंदर आपने देखा होगा कि एप्पल के laptop के अंदर विदाउट बैटरी laptop अपने आप पावर ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे बैटरी नहीं लगी है, पावर ऑन ऑटोमेटिकली हो जाएगा, लेकिन इसकी 3.3 वोल्ट की ज़रूरत पड़ने वाली है हमें इस bios को प्रोग्राम करने के लिए। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक बार पावर लगाएंगे, पावर लगाएंगे, यहाँ पर आपको इंडिकेटर इस तरह से बताएगा। देखिए अभी कोई कनेक्शन नहीं है, अभी इस तरह से इंडिकेटर बता रहा है। अभी हम इसको मैन्युअली ऑफ कर देंगे। ये मेरा मदरबोर्ड जो है वो ऑन हो, ऑन हो गया है, अभी इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। अभी 3.3 वोल्ट अकेला चालू है, यानी कि ये 3.3 वोल्ट रहेगा क्योंकि मैंने पावर सप्लाई दिया हुआ है। तो अभी हम इसको प्रोग्रामिंग मोड के लिए हम लोग इसको ले सकते हैं। तो जैसे ही मैं इसके अंदर लगा दूंगा, लगा दूंगा, यहाँ पे जो क्लॉक बता रहा है वो अपने प्रोग्रामर की क्लॉक बता रहा है और इसने अभी इसको डिटेक्ट कर लिया है। तो अभी इसकी प्रोग्रामिंग के लिए आगे चलते हैं। अभी मैं सबसे पहले अपना सॉफ्टवेयर जो है एनिट का, उसको मैं पहले ओपन कर लेता हूँ।
एनिट का सॉफ्टवेयर ओपन होने के बाद में यहाँ पे मुझे करना है डिटेक्ट, और मेरी कोई भी bios यहाँ से सिलेक्ट कर सकता हूँ। मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और इसको मैं रीड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए अभी ये रीडिंग स्टार्ट हो गई है। तो इसी से हम लोग प्रोग्राम भी कर सकते हैं और उसको प्रोग्राम करने के बाद में इसी से हम लोग उसको फंक्शन के लिए एक एक्टिविटी भी चेक कर सकते हैं। तो इसीलिए इसके अंदर हमें दो पैड और भी एक्स्ट्रा दिए हैं कि आपको इस कनेक्टर को लगा के रख के भी प्रोग्राम करना है तो कर सकते हैं। जहाँ कहीं पे भी आपका क्लिप सपोर्ट करता है जिस किसी मदरबोर्ड में प्रोग्रामिंग के लिए, तो आप उसको भी यूज़ करके इस तरह से आप प्रोग्राम कर सकते हो। लेकिन ज़्यादातर केस के अंदर मैं आपको यही कहूँगा कि आप उसको bios को बाहर निकाल के ही प्रोग्राम करिए, सिवाय एप्पल के सैम कनेक्टर के, क्योंकि एप्पल के सैम कनेक्टर के अंदर तो इजीली हो जाता है। दूसरे अलग-अलग मदरबोर्डों के अंदर शायद वो सही तरीके से पावर सप्लाई ना मिलने के कारण शायद वो राइटिंग बराबर होगी या नहीं होगी, तो ये सब प्रॉब्लम आ सकते हैं।